एक होर वीडियो रिपोर्ट लाके हाजरना चैनल रितेश लखी अनप्लाग दे विच ते बीते कई दिना तो उस एंकाउंटर तो बाज इस विच की पंजाब दा खतरनाक गैंक्स्टर जैपाल पुलर कुलकोता विच एक एंकाउंटर विच मार गराया गया उस तो बाल लग तो उस दे गैंग ने मईदे महीने विच किता सी तो काफी तफसील उस वीडियो दे विच सी तो जैपाल पुलर उते जिडियेवी गल्ला बातना पब्लिक डोमेन दे विच आ चुकिया ने उस तो जादा अग्य वद के कुछ दसन कैन या पाननू मेरे कुल कुछ खास नही तो मेरा आज दा जड़ा वीडियो है ओ जैपाल पुलर उत्ते अधारित नहीं होन वाला केंदरित नहीं होन वाला लेकिन मैं गाली कैसे बहुत ही वड़े मामलेदी करांगा जो कि तकरीबन ओहो जाई ही मामला सी जिस तरीके दा हाल ही दे देना विच सामने आया है यानि क एनकाउwn्टर जो की पच्चं मंगाल दे वीच कुलकाता दे वीच होया मैं तोड़ी जानकारे लिए दाजदमावी पंजाब अ ते पच्चं मंगाल दा Today पक्षों एक बहुती पुराना रिष्टा है, पुराना राप्ता है, एक तालुक है, ते ए तालुक जो 2021 दे वीचे बहुती चंगे ते सुचजे टांक देनाल एक वेल कोडिनेटेट ते तालमेल नाल कीते गे पुलिस एनकाउंटर जिस दे बिच की पंजाब पुलिस वीदी लाके जान दी है, एओ समा हुंदा है जदों की तालमेल ते कोडिनेशन ना दी कोई चीज नाता होया कर दी सी, ओ अजेहा दौर सी जिस वीच की पंजाब पुलिस नो पुरा देश ही अपना दी कारकेत्तर लगया कर दा सी, ते उननो इस चीज दी लोड कदी नी महसूस और जाके रेट्स कर दी हैं सन, उत्थे जाके चापे मारी हुंदी सी, ते एंकाउंटर बहुत वड़े-वड़े किते जान दे सी, ते बाद दे विच पुलिस नो इस चीदी जानकारी दित्ती जान दी सी, ते कई मौके ऐसे आए जदों की होर सुबे नी सरकारा नो पता त ते उस वक्त एक एंकाउंटर हुंदा है जो की पच्चम बंगाल, कोलकता उस दी राज़तान नी, ते उस दे नाल लगद एक सबर्ब या कस्वा जिसनो अपा कहने हैं, उस विच हुंदा है, उस कस्वे ना हुंदा है तिल जला, ते इस पूरे एंकाउंटर नो तिल जला ते ना नालो जाने आ गया, हलांकि एंकाउंटर पंजाब पूलिस दी किताबा दे विच ए रिकॉर्ड दे विच एक एंकाउंटर सी, लेकिन पच्चम बंगाल दी सरकार दी या उत्थों दी पूलिस दी किताबा दे विच ए एक हत्यादा मामला सी, जिस उत्ते की बाकाइ दो शक्स जो की पती पतनी हुंदे ने पतनी प्रेग्नेंट हुंदी है उना नो गोलिया मार के पंजाब पुलिस दी एक special टीम पंज मेंब्री टीम जो की उचेचे पंजाब टो गई हुंदी है बंगाल मार दन दी है ये शक्स कौन सी इसदी तफसीर आनवाले वीडियो दे ह उससे दा सामना करना पया लेकिनों दौर ही अलाक सी उस दौरान मुख मंत्री बेंसिंग सान पंजाब दे डीजीपी के पील गिल सान तेजदेनाली पूरे देश देविच पंजाब देविच वखवात ते खाड़कुवात देशतवात दे खिलाफ लड़ी जा रही पंजाब सरकार रहते किंतु परंतु करन वाला उंगल चुकण वाला कोई भी नहीं सी तो उसे समेधी उसे दौर दी में गाल का रहा है 17 मई 1993 दा तड़के स्वेरे तिलजला दा ओ एंकाउंटर जिस विच की जड़े दो लोग मारे जानते ने ओ मुहमडन होंते ने मुसलम बशीर एहमद नादा एक शक्स एक नौजवान पुलस दी परती होंता है पंजाब पुलस दे विच मांसा जिले दे विच उसनी तेनाती किती जानती है एक कॉंस्टेबल दे तौरते ओ परती होंता है एक पहलवान होंता है एक रेसलर होंता है शरीर दा कद काट तगड़ा होंदा है चोड़ा मुंडा होंदा है बशीर एहमद दी जो पनाती होंदी है ओ ततकाली जड़े डीएस्पी होंदे ने सुकदेव सिंच हाल देना लाती जानती है ओ दौर सी जदों कि विखवाद के खिलाफ जड़ी लड़ाई या खाडकवाद के खिलाफ जो जंग चाल रही सी उस दे विच बबबर खालसा दा उबार काफी हो रहा सी उसलिए पंजाब पुलिस दे लागबाग 1986 तो बार शुरू होए उसी कैट ओपरेशन्स दी टेकनीक दे तहत बशीर मुहम्मद जोकी पंजाब पुलिस दा कॉंस्टेबल हुंदा है उस नू बबर खालसा दे कैंप दे विच वारता जान दा है लेकिन जदों अपने कैट दी पुमिका दे विच यानि की अपने अंडर कबर ऑपरेटिव दी पुमिका दे विच बशीर मुहम्मद बबर खालसा दे जड़े वखवादी हुंदे ने या खाडकु हुंदे ने उनना नाल रह रहा हुंदा है विच्चर रहा हुंदा है उस त वड़े वड़े जड़े खाडकूसन उना नो नूट्रलाइस कर दया कर दी सी। यानि की पुलिस बोलो अपने मुखबर या अपने अंटरकवर ऑपरेटिव्स अतवादियां दे वकवादियां दे या खाडकूआं दे रैंक्स दे विच वारते जान दे सी। तक्रीबन उसी तर्ज दे उते बशीर एहमद एक मोलदी शकल दे विच पंजाब पुलस दा कैट बंड के बबर खाल सादे विच्चर रहा हुंदा है। तक्रीबन उसी तर्ज दे विच पंजाब पुलस दे रैंक विच पंजाम दे चुका हुंदा है। तक्रीबन टाइद दर्ज दे विच पंजाब पुलस दे टीमा नू या मान साय संदे रहा हुंदा है। पुलस दे विच पंजाब पुलस दे विच पंजाब पुलस दे रहा हुंदा है। बशीर मुहमद यानि की बबबर लच्मन सिंग दे कटर दुश्मन मान चुके हुंदे ने ते ओनानू पाल हुंदी है बबबर लच्मन सिंग दी। इलगातार गालबाच चाल रही हुंदी है लेकिन देशतवाद दे इस दौर दे विच खाड़कूबाद दे इस दौर दे विच जड़ी तारपकड हुंदी है। उस साल 1990-92 दे दौरान काफी तेज हो जान दी है तेजी फाड़ लें दी है। इलिमिनेट हो रही हुंदी है ते पुलिस दा जड़ा एक एक एक्शन होंदा है और 1992 दे विच ब्यांत सिंग दी सरकार और तो बाद होर भी जादा तेज हो चुका होंदा है। जिना चाह रहा हुंदा है ते फिलहाल कुछ देर तको पुलिस तो बाच के रहना चाह रहा हुंदा है। लेकिन इस चीदी जानकारी जड़ी है ओ पंजाब पुलिस नो लग जान दी है क्योंकि लगातार DSP सुकदेव सिंग चैहल जो की बशीर एहमद और्फ बबरनू यानि लच्छमन सिंग बबरनू लाबरे हुंदे ने उस नो बहुत शिद्दत देनाल पाल रहे हुंदे ने इस जिनने भी साथी है local links हुंदे ने उना सब नो गिरफ्तार किता जा रहा हुंदा interrogate किता जा रहा हुंदा है इस तो की लच्छमन सिंग बबर यानि की बशीर मुहंबध दी कलकता दे बीछ होंदी जानकारी जड़ी है ओंभाद इस नो बिल दी ए ते इस बाद एक़ेश ख्यार बंद जरी पार्टी टुकडी हुंदी है, ओ पंजाब तो कुलकता पहुंच दिये, इस तो पहला कि तो नू ए दस्या जावी वी कुलकता दे विच पहुंचके इस टीम ने की किता, उस तो पहला ए जुरूर दासना है वी इस टीम दा मोड आफ ट्रांस्पोर्टेशन की हुंदा है, तो उसी सोचूंगे बड़ी सिंपल ची डिटेल है, दे विच लंबी चोड़ी काल होनी नी चाहिए दी, ऐसी क्यों दस ये वी टीम के में पहुंची सी, क्योंकि सी जैपाल पुलर्दे केस दे विच वेख्या भी पंजाब पुलिस नू सूचना मेली, पुलिस दे नाल ते उथे STF टीम ने ऑपरेशन कीता, लेकिन 1993 दे उस केस दे विच पंजाब पुलिस दी पांच मेमरीज दी टीम है, जो कुलकता पहुंच दी है, ओ एक हेलिकाप्टर दे विच कुलकता पहुंच दी है, यह ही दौर सी जदो कि पंजाब दे विच हेलिका पुलिस दी हुंदी है, जिदी अगवाई संथ कुमार सिंग कर रहे हुंदेने SP Operations, यह भी ओ ही DGP KPS गिल वलों, जिदा इस्तेमाल किता गया हेलिकाप्टर उसनों लेके कुलकता पहुंच दी है, 17 मई 1993 तड़के सवेरे तिलजला, सबर्ब, उकसबा, कुलकता दा उस विच सवेरे सवेरे एक लोकालिटी दे विच 15 मिनट तक बहुत ही खतरनाक तरीक के नाल गोली बारी हुंदी है, जिस उसका अदे विच हुंदे है, जिसुते ताबरतोड गोलियां पंजाब फुलस वलों बरसाइयां जान दियाने, आसपास दे इलाके दे लोग वसनीक, खौफ जदा हो जन देने, उननों समझ विच नहीं आंदा वी, अचानक कुलकता दे इस सवेरे विच हो की गया, लेकिन पंधरा मिनट तो बाद जदों फाइरिंग रुख दी है, ता ए ऐसास हुंदा है विच अंदर जड़े दो लोग हुंदे ने, जिना विच ओ महिला जड़ी सी, रानिक और उर्फ बेगम, सकीना बेगम, ओ प्रेगनेंट वी सी, ओ दोवा नों मार गिरा गया हुंदा है, ब पंजाब पुलिस दे इस एक्शन दी कोई भी जानकारी पच्चिम बंगाल ना दा सरकार नों हुंदी है, ना कुलकता पुलिस नों हुंदी है, ना ही स्थानक ठाने दे किसी भी दिकारी नों जानकारी दित्ती जान दी है, तो एक हेलिकॉप्टर दे विच पंजाब पुल पिछले हिससे वी जिस तरीके नाल मैं मोड अफ ट्रांस्पोर्टेशन हूँ काफी एहमें दित्ती सी वी किमें पंजाब पुलिस दी पांज मेंबरी टीम, पंजाब तो उड़के कुलकता पहुंची, ओमें ही वापस किमें आंदी है, ओमी बहुत महतपूरण है क्योंकि बे लेकिन जदों एहलिकॉप्टर दे विच लाशान लोड किती है जान दियाने, ते उस दे पाइलेट ते एविएशन दा जड़ा कैप्टन हूंदा है, उस दे वलों इतराज किता जान दा है, उस पाइलेट वलों इतराज इसली हूंदा है क्योंकि जड़े पुलस अफसर लेकिन पाइलेट दी जबरदस्ती तो बाद या पाइलेट दे इंकार करन तो बाद ए एंट्री किती जान दी है, ते महमद बशीर अटे उस दी पतनी सकीना बेगम जो की हुन लच्चमन सिंग बबर आते रानी कॉर्ब हुंदे ने ते उना दियान लाशा हुंदे ने उना पिशोकरदा नहीं पता हुनदा ना बशीर महमद ना ही सकली ना बेगम दे पिशोकरदा तो ओ लोका ने हसाब ना एक गलत इंकाउंटर हुनदा है जिस विच की गलत तरीके ना लोका नो मार मुकाया गया हुनदा ते इस चीदा इतराज जड़ा है वो बहुत ही उतले उसी साल दे विच इक तेजिंदर सिंग बिल्लू ना दे जड़ा शक्सी एक वखवादी मन्या जांदा सी उस दवी एक एंकाउंटर लगपक 9 या 10 पंजाब पुलिस दी टीम दे मेंबर संग उना ने कलकता दे आसपासी किता सी इस तरीकी दियां वारदाता लगातार पंजाब पुलिस वनों कई सूब्यां दे विच अंजाम दिती हैं जान दियां सा जित्थे की अपने अधिकार खेतर नों तोड़के अपनी जूरिस्डिक्शन नों तोड़के ते स्थानक ठाने या स्थानक पुलिस नों जो की सुप्रीम कोर्ट दा रुख इक पी आईयल दी शकल विच कर चुके होंदे ने उना वलनों सुप्रीम कोर्ट दे विच ए मांकिती गई होंदे विस पूरे मामला दी उच पद्री जांच करे जावे ते मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका होंदा है जित्थे की Justice A.H.A.च्फाज हें ना गजे। बेंच को में केस लागड़ा है। Justice A.H.A.D. ने बाद दे विच पारवदा चीफ जस्टिस भी बादना हें हें। लेकिन Justice A.H.A.D. डा रोल इस पूरे केस दे विच बहुत ज्यारी हें। जिस तरीके दे किस से अखवारां विच पढ़न ते सुनननों मिल रहे हुंदेने उसनू लाएके सुप्रीम कोर्ट दा रुख सक्त हो चुका हुंदा है बात दे विच सीवीय जाँच दे विच सपष्ट होना हुंदा है उसनू लाएके बहुत होखला हुंदा है ते जस्टिस आहमदी ते सुप्रीम कोर्ट दे बहुत सक्त टिपणिया और्डरां दे विच देखियां या पढ़ियां जा सकत दिया ने जिस दौरान एक केस दी चल रही हुंदी है एक बहुत ही सीरिस मामला हुंदा है जिस बिच की जस्टिस आहमदी ते सुप्रीम कोर्ट दे जजाँदा गुस्टा है हुंदा हुदा ही पंजाब सरकार ताउस दा चीफ सकथर बंगाल दे सरकार दे चिठ्थी दा जवाब तक देना मुनासर नहीं प्रोटोकॉल नो फॉले करन दी जड़ी तकीद है उस सारी यां स्टेट्स नू या सारी स्टेट पोलिस नू कित्री जान दी है ते पंजाब पोलिस दी जड़ी हिमाकत हुं दी है उ लगातार वादरी हुं दी है इस तरीके दे एक्स्टा कॉंसिचूशनल अथॉर्टी नो अज्यूम करके तक्के देनाल होर सुबन दी जड़ के इंकाउंटर महराष्ट्रा ते इस तरीके दी मद्रपरदेश दे विच बारदाता ओ भी रोश्नी दे विच आईया हुं दिया ने तो इक तरीके दे प्रोटोकॉल नो सेट करन दी गालबात के इंदर सरकार वननों हो कर रहे हुं देने एवी दास दी वी उस वक्त पूरे देश दी सरकार या देश दे जड़े जनसियां सान उना ते भी बहुत ज़ादा दबाव लगातार बंदा रहा क्योंकि केपेस गिल जो अतवाद या वखवादे खिलाफ लड़ाई लड़ रहे सान उसनों पूरे देख्या जा रहे सी तो उना देख बहुत रसूख सी ते काफी हद तक CBA अफसरा देवी इस चीदा दबाव सी लेकिन 1994 एपरिल मई 1994 देविच इस मामले दी CBA जड़ी है सुप्रीम कोर्ट वलों बठाती गई ते ओ जड़े वी पांच अफसर गये सन पंजाब पुलिस दे उना नों प्रोसीक्यूट करन दे निर्देश देते गए पंजाब सरकार नों भी आदेश देते गई वी 15 दिन दे विच विच इना दी प्रोसीकूशन नों लेके सैंक्शन यानि जड़ी बजूरी सरकार वो दित्ती जानी हुन दी है उततकाल दिती जावे ते एजड़े आफसर ने इना नो टंगया जावे। उस्तुबाद ये मामला CBA ने को क्या ते CBA ने अपनी जांच दे बिचे सारी गल्ला माता सही पाई या ते उस हेलिकॉप्टर जो की स्टेट वल नो हायर किता हुए हेलिकॉप्टर सी उस बिच किस तरीके ना पंजाब पुलिस दे टीम इस वास्ते इस मामले नो जादा हवा ना दिती जावे इस नो लेके भी बहुत जादा दबाव बनाया गया क्योंकि एक तरीके ना सिद्धे तरीके ना इहलिकॉप्टर किस दी इजाज़त तो एक पुलिस अधिकारे नो दिता गया अपरादिक मामला DGP दे भी बान सकदा उस वक्त सरकार दे उतले अधिकारियां तो इभी बन सकदा दा दे लेकिन कितना किते इतले अधिकारियां तक इस मामले दी गास दे आँच ना गिरे इस चीज ले लगातार ते बकाइडा जड़ा दबााई सी कि एप्यस गिल होना दी लबी बनों के अंदा दे भी बनाया यानि कि Life Imprisonment दी जड़ी सजा सी ओ कलकत्ता दी अदालत ने सेशन्स कोर्ट ने सुनाई तो पांच जड़े पूलस अफसर सन जिस दे विच की सुखदेव सिंग चाहल डियेस्पी जीनादे की PSO सन बशीर एहमद उस तो उनादे उतले अधिकारी संत कुमार सिंग ते दो हैड कॉंस्टेबल ते कॉंस्टेबल एह पंजानों रिगरस इंप्रिजनमेंट या लाइफ इंप्रिजनमेंट दो हजार विच हो जानती है लेकिन उस तो बाद एह लोग बेल लई हाई कोड विच अप्लाई कर देने जिस तो बाद 2001 दे विच इननों हाई कोड तो बेला मिलियां हाई कोड तो बेल मिलन तो बाद एह लोगां दे हाक विच या इमदाद लई पंजाब दियां अगलियां वक्वक सरकारां जो भी 1997 तो बाद या 2002 तो बाद रही हैं उन्हा ने पच्चे बंगाल दे गवर्नर या उत्थे दे जड़ी सरकारां सान या जो ती बसू तक अपना पूरा रसूक ते दबाब बना दे होया या पंजो पुलस अफसरा दियां विजिलन्स ते SSPV रहे आईजी लेवल ते रैंक दे उत्ते भी इलोग तैनात रहे तो एड़ा वड़ा इंकाउंटर बंगाल दे विच गलब तरीके नल अंजाम देना उस तो बाद पूरे मामले दी CBA जाच होना ते अदालतां वन्हों इन्हानों दोशी पाए जान तो उमर कैदी सजामा होन तो बाद भी इलोग बहाल किते गए इन्हों पाड़न दिती गी गवर्नर वल्लों ते बाद दे विच इलोग आदी तेनाती पंजाब वले से विच गिती गी ते वक वक आउद्यां ते इलोग तैनात रहे सो तुसी अंदाजा लगा सकते हैं भी सूरते हाल अंजाम गुलस्ता क्या था जब हर शाक पे उल्लू बैठा था यानि की कोई पुछन पे कोई सुनवाई करण वाला नहीं सी लेकिन कुछ लोग का दी जड़ी तारीफ बन दिया थे खासकर के पच्च बंगाल सरकार दी ज आखिर तक या बंगाल दी जड़ी सरकार सी ओ आखिर तक ए मांदी रही बशीर एहमद या बशीर मुहमद एहमद ते उनना दी पतनी सकीना बेगम मसूम सन निर्दोशन बेदोशे सन लेकिन पंजाब सरकार दे रिकॉर्ड ते कागजां दे विच ओ बहुती खतरनाक बागियां दे रैंक विच खाड़कों दे रैंक विच सेंध मारी कार चुका सी उथे वड़के ओ पुलिस दे खिलाफी काउंटर जड़े स्टेट ऑपरेशन सी उनना नू चला रहा सी गा ते एत्वही ओपग ओड़ा सी तो एक बहुती दिल्चस्प जड़ा वाक्या है त काफी हत्त के जानू भी करांदा है उना समया दे बारे विच जदों की पंजाब सरकार ते पंजाब पुलिस दे उस्ते हटकंडे पैंतने नू चुनोती देन वाला या चैलेंज करन वाला कोई-कोई ही होया करदा सी इस तरीके दे एक दो एक्जामपल महराष्ट्रा दे भ पोड़ के अपनी जुरिस्दिक्षिन नू टपके मुंबई दे विच वारदाता कार दे सान या इनकाउंटर कार दन दे सान या उस तरीके दी दविश करन दी कोशिच कार दे सान बिना लोकल पुलिस नू उत्तला दे बहुत सकती मुंबई दे जड़े कमिशनर वलनों भी इस तरीके दी ताड़ना करती गई सी फारुक अब्दूला दा मैं पहले जिकर किता है पंजाब पुलिस दी एंट्री नू भी होना ने जम्मुक श्मीर दे विच बैन करता सी इस तो बाद बंगाल दे इस कटना तो बाद क्योंकि इसे साल उनी सो तराने दी ची दो तिन हो हुआ उस केश दे विच भी पाड़न जडी की गवर्नर वीपीस बैडन ओर ने उना पुलस अफसरा नू देती ते ओ पुलस अफसरा दे विच भी बहुत से लोग इना सजावा पॉन तो बाद भी अलग अलग अध्यां दे पंजाब दे विच तेनात रहे इस तो बड़ी 1993 तो बाद दे 28 साल दे विच पंजाब पुलिस ने काफी सबक लेने आज दी जडी पंजाब पुलिस है बहुती एक वखरे किसम ते एक सोच रख दी है काफी हट तक ओवर पीरिड ओफ डेकेड्स हुन साला दी गल निया ता कई दहाक्या निकाल हो चुकी है पच्चे मंग पुलिस ने काफी है कि पंजा पुलिस ने काफी पनी तीम भी ओते बंगाल में दे लिए जाके जैपाल कूल पालूर दे इंकांटर कर दी है उस डिम्शूत हो दी मुन स्टानप सर्कार ने रहिए कि ऊपंजाब पुलिस ने कम के सcast करके इस तेल जला दे उस्याडर तो बा उना दोशी अफसरानों सदामा तक मिलियां उस तो बाद पंजाब पुलिस दी फिर हिमाकत दुबारा नहीं होई ते बहुत ऐसे कटनामा होई हैं क्योंकि कल्ला बंगाल ही नहीं सी मैं पहला जिकर कार चुका हैं मदपरदेश, महराश्टरा बरगे होर इवन उत्तर देज सकता सी लेकिन बहुत से होर चीजान आणियां बाकिने सो उस्थे आलाग वीडियो विच गाल करांगे लेकिन इस वीडियो दे विच तुसी बहुत सी नभिया चीजां ते बहुत एक वक Aunty वाके बारे जानकारी हासल किती है उमीद करा एंगे थो वन्हों ठीक लेकिन उस तो बाद मेल दे जरीए मैंनों थोड़ी होर जानकारी मिली ते जटनों जैपाल को उलर दे इंकाउंटर होया ते पच्चिम बंगाल देनाल ए पूरे इंकाउंटरा दी गालबा दा सिलसला दुबारा शुरू होया जैपाल को उलर दी गालता पापा पहला भी किती है होर भी काते रांगे लेकिन इस तरीके दे इंकाउंटर या इस किसम दिया जड़िया कटामा या वारताता हुई है उन्हानों थोड़े सामने निखार के लियाना मैगनिफाई करके लियाना जरूरी सी ताकि आपां समझ सकी आपां कुछ कदम अगे वदे हैं आपां कुछ बहतर हुई है आज आपां उस तरीके दे वतीरे चाड़ चुके हैं उस तरीके दे टांग तरीके या पैंतरे चाड़ चुके हैं तो आज दी रिपोर्ट वीच एनना ही विराम दन्या आज दे अपने इस वीडियो नू आना लिए वखवख आस्पेक्स दे उत्ते वीडियोज नो एक सेम किसम दा रिस्पॉंस जरूर दें क्योंकि तोड़ी रूची हो सकता है इंकाउंटरां देविश जादा हो वे गैंग्स्टन देविश जादा हो वे लेकिन गैंग्स्टन नो खाड़कुआ नो वखवादिया नो या होर तमाम समाज ना जुड़े होए जड़ा जरूम हो रहा है क्राइम हो रहा है उस तो समझन लई साड़े सिस्टम नो साड़िया सरकारा नो साड़ी पॉलिटिक्स नो समझना भी जिरूरी है तो गाहे बगाहे असी बहुत से ऐसे वीडियोज धन्ने हैं जबेंकि मैं सीरीज किती सी ओपरेशन ब्लू स्टार दा जिकर होया उस दे विच उस तो बाद संत लोंगोबाल ते रजीब गांदी दे अकॉर्ड दी गाल बात हुई बैचामागा भी ओजड़े वीडियोज ने थोड़ा काट रिस्पॉंस मिलदा रहा है चामागा भी हर चीज दे हर जड़ी डेवलेपमेंट हो रही है साड़े इर्दगिर्द क्योंकि साड़ी पॉलिटिक्स ने साड़ी सरकारा ने साड़ी पब्लिक जड़ी लाइफ है गया उसने बहुत हाथ तक एफेक्ट करना हूं था जो कुछ जमीन ते हो रहा है पुलिस दे जो भी वदीखियां कित यहने तथ दे जा रहे है बहुत से नौजवान है गयने वी सानु जैपाल पुलर दी कहाणी से ना दो कैंग्स्टर के में मरया ओ कित्थे गिरया प्यासी किनिया गोडिया वज़िया पुलस के में आई ए चीज़ना बहुत छोटी डिटेल्स है गयाने मैं थोड़ी जानका पारी सूचना लेके उसनु इंटर्नलाइज नहीं करना बलकि उसनु एक लार्जर ट्रेंड अनना जोलके वेखिये वी जो हो रहा है उदे पिछे दा मनुरत की है उदी कहानी तार कित्थे जुड़ देने ते किये किसी लार्जर ट्रेंड दा हिसा है तो आज दा वीडियो करना रांगा इस वीडियो दे जरी है अपने रिपोर्ट्स दे जरी है साड़े नाल जोटेटो मेरे नाल मेरे यूट्यूब चानल रितेश लखी आनप्लाग दाही साब बने रो बहुत बहुत आनुमात